हेलो माय डियर स्टूडेंट, हमने आपको इससे पहले कि इससे वन से लगाकर तो ट्वेंटी क्वेश्चनों का सॉल्यूशन आपको हमारे जो पास्ट वीडियो है यानी कि पार्ट वन उसमें प्रोवाइड करवाया है, और उसके बाद में यानी कि ट्वेंटी वन से लगाकर तो बाकी के आगे के क्वेश्चन का सीरीज हम अब अब इस वीडियो में आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं। ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यदि आपने पास्ट का वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे भी पूरा देख लीजिए। ट्वेंटी वन से लगाकर तो नेक्स्ट फोर्टी वन के क्वेश्चन के आंसर हम इस वीडियो में आपको प्रोवाइड करवाएंगे। प्रश्न क्रमांक 21 यदि देखेंगे, ये 9th क्लास के क्वेश्चन आंसर हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What was Einstein highly gifted in, यानी कि प्रश्न क्रमांक 20 है, 21 आइंस्टीन को किसमें अत्यधिक उपहार दिया गया था? तो किसमें उपहार दिया गया था उसको he was highly gifted in mathematics, यानी कि उसको गणित में, किसमें, यानी कि इसका पूरा आंसर बन जाएगा कि वह गणित में अत्यधिक प्रतिभाशाली थे। ठीक है, गणित में। आंसर प्रश्न क्रमांक 21 देखेंगे, when was Einstein awarded the Nobel Prize and for what, यानी कि प्रश्न क्रमांक 22 है, आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार कब और किस लिए दिया गया था? तो आंसर बन जाएगा आपका Einstein was awarded the Nobel Prize for physics, physics in 1921, यानी कि प्रश्न क्रमांक 22 का आंसर बन जाएगा आइंस्टीन को 1921 में भौतिकी के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। फिजिक्स मीन्स भौतिकी। प्रश्न क्रमांक 23 देखेंगे, प्रश्न क्रमांक 23 यानी कि what sound did the doctor hear in the lesson the snake and the mirror, यानी कि प्रश्न क्या कह रहा है कि the snake and the mirror पाठ में डॉक्टर ने कौन सी आवाज सुनी? तो the doctor heard a chirping sound, doctor ने कौन सी आवाज सुनी थी? डॉक्टर ने चहकने की आवाज सुनी, चहकने की, जैसे कोई कोई चहक रहा है। प्रश्न क्रमांक 24, what did the doctor think about the sound he heard? प्रश्न एक बार फिर सुनना जरा, what did the doctor think about the sound he heard, यानी कि उसने जो आवाज सुनी उसके बारे में डॉक्टर ने क्या सोचा? तो the doctor thought that he it was the sound of rats. भाई डॉक्टर को क्या लगा कि डॉक्टर को लगा कि यह चूहे की आवाज है। किसकी आवाज है? साउंड ऑफ रेट्स, यानी कि चूहे की आवाज है। 25 देखेंगे, how many times did the doctor hear the sound, यानी कि प्रश्न क्रमांक 25 डॉक्टर ने कितनी बार आवाज सुनी? ठीक है, तो डॉक्टर ने ही हियर्ड इट 4 टाइम्स, यानी कि उसने 4 बार उस आवाज को सुनी। 26 देखेंगे, where was Abdul Kalam's house? Abdul Kalam का घर कहाँ था? यानी कि Abdul Kalam house was in a Rameswaram. Abdul Kalam का जो घर था वो कहाँ पर था? रामेश्वरम में था। प्रश्न क्रमांक 27 देखेंगे, what do you think, 27 देखेंगे, what do you think Dinmani is the name of, यानी कि आपके विचार में दिनमणि किसका नाम है? तो आंसर है Dinmani was the name of a newspaper. Dinmani एक अखबार का नाम था, एक अखबार का नाम था। 28 देखेंगे, how did Abdul earn his first wage, यानी कि अब्दुल ने अपनी पहली मजदूरी कैसे अर्जित की? तो आंसर बन जाएगा he earned his first wage by becoming a helping hand to his cousin, यानी कि उन्होंने अपने चचेरे भाई की मदद के लिए हाथ पकड़कर अपनी पहली मजदूरी अर्जित की थी। ट्वेंटी नाइन देखेंगे, what characteristics does he say he inherited from the parents, यानी कि 29 वह कहता है कि उसे अपने माता-पिता से कौन सी विशेषता विरासत में मिली है, यानी कि कौन सी विरासत में मिली है, ठीक है, कौन सी विशेषताएं, ठीक है। तो आंसर बन जाएगा he inherited honesty and self discipline from the father, he inherited faith in goddess and deep kindness from his mother, यानी कि उसे जो विरासत में जो मिली थी वह अनुशासन विरासत में मिला था और उन्हें अपनी माँ से अच्छाई और गहरी दया में विश्वास विरासत में मिला था, ठीक है। नंबर थर्टी देखेंगे, what was Jerome's real intention when he offered to pack, यानी कि जब जेरोम ने पैक करने की पेशकश की तो उसका असली इरादा क्या था? तो आंसर बन जाएगा his real in intention was to boss the job while his friends did the packing. Answer बन जाएगा थर्टी का कि उसका असली इरादा काम पर मालिक बनने का था, जबकि उसके दोस्त पैकिंग करते थे, जबकि उसके दोस्त क्या काम करते थे, इस फ्रेंड्स पैकिंग का काम करते थे। थर्टी वन देखेंगे, what was the achievements of Santosh Yadav, यानी कि संतोष यादव की क्या उपलब्धि थी? तो आंसर बन जाएगा Santosh Yadav scaled Mister Everest twice, it was a great achievements, यानी कि थर्टी वन का आंसर बन जाएगा बच्चों संतोष यादव ने दो बार माउंट एवरेस्ट फतह किया था और यह एक बड़ी उपलब्धि थी, यानी कि उसने एक माउंट एवरेस्ट पर वो गया था और यह उसके लिए बहुत ही बड़ा अचीवमेंट था, बहुत बड़ी उपलब्धि थी। थर्टी टू देखेंगे, यानी कि how did Santosh begin to climb mountains, यानी कि संतोष ने पहाड़ों पर चढ़ना कैसे शुरू किया? तो first she began to climb hills in the village, यानी कि उसने, यानी कि 32 यदि देखेंगे तो पह, पहले तो उसने गांव में पहाड़ियों पर चढ़ना शुरू किया था, यानी कि पहले कहाँ पर चढ़ता था वो? गांव में, विलेज में चढ़ता था। Then she took admission in Uttarkashi Institute of Mountaineering, और उसके बाद में फिर उसने उत्तरकाशी में प्रवेश लिया जो कि पर्वतारोहण संस्थान था। कैसा था वो? कैसा संस्थान था वो? पर्वतारोहण संस्थान था। यानी कि थर्टी थ्री देखेंगे, what shows Santosh concern for the environment, यानी कि पर्यावरण के लिए संतोष की चिंता को क्या दर्शाता है? ठीक है, तो आंसर बन जाएगा when Santosh return from the Mount Everest she had collected 500 of garbage, यानी कि संतोष जब माउंट एवरेस्ट में लौटी तो उन्होंने 500 किलो वजन जमा किया था। कितना? 500 किलो वजन of garbage from the Himalayas, और वो कहाँ से मिला था? यानी कि वो हिमालय से। ठीक है, she wanted to keep it clean, जो कि बिल्कुल साफ और स्वच्छ था। This shows her concern for the environment, यह पर्यावरण के प्रति उनकी चिंता को दर्शाता था, उनकी चिंता को वह दर्शाता था। Who is Maria, अगला जो प्रश्न है, मारिया शारापोवा कौन है? Who is Maria Sharapova, तो मारिया शारापोवा कौन है? तो आंसर बन जाएगा Maria Sharapova is a Russian tennis player. कौन थी ये? मारिया शारापोवा एक रूसी टेनिस खिलाड़ी थी। 35 देखेंगे, why did Maria Sharapova's mother not go with her to USA, यानी कि 31 मारिया शारापोवा की माँ उनके साथ यूएसए क्यों नहीं गई? तो आंसर बन जाएगा she did not go with her to US due to visa restriction, क्योंकि वह क्यों नहीं गई थी? क्योंकि आ, आंसर जो आ, यदि आंसर की यदि बात करते हैं हम आ, प्रश्न क्रमांक 36, तो प्रश्न क्रमांक 36 का आंसर बन जाएगा दुनिया की नंबर वन एक टेनिस खिलाड़ी बनना उनकी पहली प्रेरणा है, पैसा एक और प्रेरणा है। ठीक है, यानी कि मोटिवेशन है। ठीक है, सॉरी 35 का देखा था हमने, सॉरी यानी कि आंसर देखना 35 का again, she did not go with her to US due to visa visa restriction, यानी कि 35 का आंसर क्या बन रहा है? 35 का आंसर बन रहा है कि वीजा प्रतिबंधों के कारण वह अपने साथ यूएसए नहीं गई, यानी कि उसको वहां पर प्रतिबंधित था वीजा का, कहां पर? यूएसए जाने के लिए। 36 देखेंगे, what motivates Maria Sharapova to keep going, यानी कि क्या थर्टी सिक्स यदि देखेंगे तो थर्टी सिक्स प्रश्न क्या कह रहा है? समझ मारिया शरापोवा को आगे बढ़ने के लिए क्या प्रेरित करता है? तो क्या प्रेरित करता है? यानी कि becoming number one tennis player in the world in her first motivation, money is another motivation. यानी कि दुनिया की नंबर एक टेनिस खिलाड़ी बनना उनकी पहली प्रेरणा थी, उनकी फर्स्ट मोटिवेशन था उनका। ठीक है, पैसा एक और प्रेरणा है, यानी कि money is an another motivation, यानी कि पैसा एक प्रेरणा है। Who was, अगला जो प्रश्न है, ब्रोनो कौन थे, यानी कि who was Bruno? तो Bruno was a baby bear. Bruno कौन था? ब्रोनो एक भालू का बच्चा था, बेबी बियर था। ठीक, किसका बच्चा था वो? भालू का बच्चा था। थर्टी एट देखेंगे, was Bruno a loving playful pet, यानी कि क्या ब्रोनो एक प्यार करने वाला चंचल पालतू जानवर था? तो yes, Bruno was a loving play playful pet. बिल्कुल आंसर, यानी कि प्रश्न क्रमांक थर्टी एट का आंसर यदि देखेंगे तो हाँ, ब्रोनो एक प्यारा चंचल पालतू जानवर था। नंबर थर्टी नाइन देखेंगे, what accident befall Bruno, यानी कि ब्रोनो के साथ कौन सी दुर्घटना हुई? तो आंसर बन जाएगा Bruno ate poison and was paralysed, यानी कि ब्रोनो के, यानी कि ब्रोनो ने जहर खा लिया और उसे लकवा में वह मारा गया, मर गया, यानी कि उसे लकवा हो गया था, पैरालिस्ड हो गया था। फोर्टी देखेंगे, फोर्टी प्रश्न क्रमांक फोर्टी, यानी कि what is Gerard profession, यानी कि Gerard is a playwright by a profession. उनका व्यवसाय कौन सा था? उनका व्यवसाय था प्लेराइट, ठीक है, यानी कि लिखना। आ, अगला प्रश्न देखेंगे, why does the intruder choose Gerard as a man whose identity he wanted to take in, यानी कि जो जेरार्ड जो था ना वो एक किस प्रकार से अपने परिचय को, किस प्रकार से अपना परिचय देना चाहता था और उसका वास्तविक गोश क्या था, ठीक है। तो the orator goes Gerard because he finds him closely similar to himself, क्योंकि वह अपने आप से स्वयं से यह बहुत ही ज़्यादा समानार्थी रूप से वह ढूंढता था और इसी प्रकार से वह जेरार्ड because इसको मानता था। तो यहाँ पर जितने भी सारे क्वेश्चन हैं उनका आंसर हमने प्रोवाइड करवाया है और आप हम एक बार आपसे अगेन रिक्वेस्ट करना चाहेंगे बच्चों कि प्लीज़ प्लीज़ आप चैनल पर नए हैं तो चाहे तो चैनल Santosh Dangi English के नाम से भी चैनल सर्च कर सकते हैं और आने वाले सभी एग्जामों के फुल सॉल्यूशन हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे। आप चैनल पर नए नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आने वाली अर्धवार्षिक वार्षिक परीक्षा के फुल सॉल्यूशन हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे। Thank you so much.